तो हेलो दोस्तों, आइए स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel GNV study centre में। दोस्तों आज की इस वीडियो में Reasoning का बहुत ही ज़बरदस्त धमाका वीडियो लेकर आए हैं दोस्तों आप लोग के लिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तो कोई भी क्वेश्चन है उसका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा, क्योंकि हम इतना ना ज़बरदस्त खास लॉजिक से आज के वीडियो के बताएंगे कि देखिएगा तो एक भी क्वेश्चन में कन्फ्यूजन नहीं रह जाएगा। और ये दोस्तों काफ़ी बार RRB, group D, SSC, CGL, MTS में आया हुआ क्वेश्चन है और अलग टाइप का भी क्वेश्चन है। दोस्तों वीडियो देखिएगा तो कहिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो समझ में नहीं आए तो सीधा क्या करना है, डिलीट करना है, और मस्त लगे अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन थ्री इंटू थ्री के सिमेट्री में दिया हुआ है, आपको क्या करना है। देखने में तो क्वेश्चन आपको बहुत बहुत हार्ड लगता होगा दोस्तों, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादातर स्टूडेंट लोग से नहीं बन पाते हैं, लेकिन हम आज बताएंगे इतना ना ज़बरदस्त ट्रिक से और धांसू लॉजिक से कि कोई भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा, एकदम गारंटी के साथ सौ प्रतिशत समझ में आएगा। चलिए ये देखते हैं, क्वेश्चन पहला है यहाँ पर थ्री इंटू थ्री के सिमेट्री में दिया हुआ है। आपको क्या करना है, देखिए सात नौ से यहाँ पर तेरह अगर कीजिएगा तो देखना होगा कि कोई खास रिलेशन है कि नहीं। आठ और दस से यहाँ पर सोलह रहा है, क्या रिलेशन है आपको चेक करना है। आप चाहे तो ऐसे बना सकते हैं या इधर से सॉल्व कर सकते हैं या ऊपर से भी बड़ी संख्या की ओर आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सात और आठ से अगर ऐसे सॉल्व कीजिएगा तो एक सौ तेरह ज्ञात करना होगा। तो इधर से सात और आठ से आपको एक सौ तेरह ज्ञात करना है। इधर से आप देखिएगा तो नौ, सात और नौ से तेरह यहाँ पर दिया है। अगर सात और नौ का रिलेशन देखिएगा, सात और नौ को जोड़िएगा तो तेरह तो नहीं आ रहा है, सात और नौ में गुणा कीजिएगा तब भी नहीं आ रहा है, सात का और नौ का वर्ग का डिफरेंस देखा जाए तभी भी नहीं आ रहा है। तो रिलेशन इधर से जब दिखाई नहीं दे रहा है तो आप जो बड़ी संख्या दिया है उसकी ओर आप हल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सात और आठ का अगर गुणा कीजिएगा तो एक सौ तेरह तो नहीं होगा, सात आठ छप्पन होगा। अगर सात आठ को जोड़िएगा तो एक सौ पंद्रह होगा, वो भी नहीं है। तो देखिए सात और आठ को जोड़िएगा तो पंद्रह होगा, वो नहीं है। यहाँ पर अब आपको एक बात देखना है, अगर सात का स्क्वायर कीजिएगा तो सात का स्क्वायर कितना है, उनचास होता है। आठ का स्क्वायर कितना होता है तो आठ आठ है चौंसठ, जोड़िएगा तो नौ चार तेरह का तीन कैरी का एक, छः चार दस और एक ग्यारह, एक सौ तेरह हो गया। तो यहाँ पर एक सौ तेरह दिया हुआ है स्क्वायर करके। अब आपको क्या करना है, जो यहाँ पर रिलेशन है वो रिलेशन ऐसे भी होना चाहिए, इस वाली रो में भी होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर नौ का स्क्वायर कीजिएगा तो नौ का स्क्वायर कितना होगा, इक्यासी, और यहाँ पर और है दस, तो दस का स्क्वायर कितना होता है, हंड्रेड होता है दोस्तों। जोड़िएगा तो एक और ये आठ और एक, इक्यासी, यानी जो यहाँ पर रिलेशन था वही रिलेशन यहाँ पर भी है। अब इसमें भी देख लिया जाए, यहाँ पर तेरह है तो तेरह का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, एक सौ उनहत्तर होगा। फिर सोलह है तो सोलह का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, दो सौ छप्पन होगा। सबको ऐड कर दीजिए ये नौ और छः कितना होगा, पंद्रह होगा, कैरी के एक। यहाँ पर छः पाँच ग्यारह और एक बारह के दो, कैरी के एक, एक और दो तीन और एक, ये चार, यानी चार सौ पच्चीस। यहाँ पर खाली स्थान पर कौन सी संख्या होगी, चार सौ पच्चीस। चार सौ पच्चीस किस ऑप्शन में है देख लीजिए, तो बी में है चार सौ पच्चीस, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। देखिए क्वेश्चन देखने में बहुत ही कठिन लग रहा है और ऐसे देखिएगा और एग्जाम में अगर छोड़ दीजिएगा तो मेरिट में दिक्कत हो सकता है। आप करना है क्या, आपको लॉजिक को समझिए, किस लॉजिक से इस टाइप के क्वेश्चन को बनाया जा रहा है दोस्तों। हड़बड़ाइए मत, हड़बड़ाइएगा तो नहीं बनेगा। देखने में कठिन लग रहा है लेकिन हम जिस लॉजिक से बताए आपको देखना है कि रिलेशन क्या है, गुणा का रिलेशन है या स्क्वायर का रिलेशन है या ऐड का रिलेशन है या स्क्वायर का डिफरेंस का रिलेशन है। जो रिलेशन होगा वो आपको ढूंढना होगा। ऐसे नहीं होगा कि एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन आपको ऐसे नहीं मिलेगा कि इसमें एक जोड़ दीजिए, इसमें दो जोड़ दीजिए तो आ जाएगा। कुछ ना कुछ घुमा करके लॉजिक देगा, वो आपको ढूंढना है दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आप लोग को समझ में आ, आ गया होगा। चलिए इसके बाद वाले क्वेश्चन को देखते हैं, दो नंबर क्वेश्चन को। यहाँ पर दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन थ्री इंटू थ्री के सिमेट्री में दिया हुआ है। काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन है दोस्तों, देखने में आपको बहुत ही कठिन लग रहा है लेकिन हम जो लॉजिक बताएंगे उसे समझिएगा तो एकदम एक से दो सेकंड में उड़ाइएगा दोस्तों। देखिए आपको क्या करना है, आपको चेक करना है, आप इधर से इधर से इधर हल कर सकते हैं, इधर से इधर, इस साइड से इस साइड को आप ज्ञात कर सकते हैं या ऊपर से नीचे की ओर ज्ञात कर सकते हैं, क्वेश्चन मार्क दिया है। लेकिन देखिए बड़ी वाली संख्या तो इधर ऊपर में दिया है और यहाँ पर इस साइड में सबसे लास्ट वाली साइड में आपको क्वेश्चन मार्क दिया है। तो आप देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में एक बात ध्यान में रखिएगा कि जो बड़ी संख्या ऊपर की ओर है और ये क्वेश्चन मार्क साइड में जब दिया है, साइड यानी कॉर्नर में दिया है, तो ज़रूर इसमें कोई खास रिलेशन है। देखिए समझिए क्या रिलेशन है, पहले देख लेते हैं। अगर ऐसे इसको सॉल्व कीजिएगा तो 28 और 30 से 22 आ रहा है, तो इसमें क्या रिलेशन, कोई रिलेशन दिखाई दे रहा है? कोई रिलेशन अभी नहीं दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर देखिए 8 और 7 से 19 है, इसमें कोई रिलेशन दिखाई दे रहा है? आठ सात का गुणा कीजिएगा, आठ सात छप्पन होगा, जोड़िएगा तो पंद्रह होगा, उन्नीस है। यहाँ पर भी जोड़िएगा तो दूसरा संख्या आ जाएगा। यहाँ पर छः और नौ का रिलेशन कीजिएगा तो यहाँ पर भी इस टाइप के जैसे ये नहीं निकल रहा है वैसा ही इधर भी नहीं निकलेगा। तो देखिए आपको क्या करना है पहले समझिए। आप सबसे पहले काम कीजिए, इस 28 में सात को ऐड कीजिए तो कितना होगा, पैंतीस होगा। पैंतीस में अगर नौ को ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, तो चौवालीस हो जाएगा। कितना होगा, चौवालीस। सबको अगर ऐड कर दिए यहाँ से यहाँ तक तो कितना आया, फोर्टी फोर आया। अगर इसको भी ऐड किया जाएगा तो तीस और आठ कितना होगा, अड़तीस होगा। अड़तीस में अगर छः को ऐड कीजिएगा आप तो कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर हो जाएगा। इन सभी को भी ऐड कर लीजिए तो जो यहाँ पर रिलेशन है वही यहाँ पर भी रिलेशन आ गया। अब इसको भी देख लिया जाए, बाईस और उन्नीस कितना होगा दोस्तों, तो बाईस उन्नीस कितना होगा, इकतालीस होगा। इकतालीस में यहाँ पर क्या ऐड किया जाए कि फोर्टी फोर आ जाए, तो इकतालीस हैं और इकतालीस में ऑप्शन देख लीजिए चार पाँच और तीन और एक हैं। तो अगर इकतालीस में तीन को ऐड कर लीजिएगा तो आपका कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन को रख लीजिए क्वेश्चन मार्क की जगह पर, तो ये कितना हो जाएगा, सबको ऐड कीजिएगा तो इकतालीस और तीन चौवालीस हो जाएगा। तो जो ये ये रिलेशन जो चौवालीस इन सबसे आ रहा था वही रिलेशन इसमें भी आ गया। सबको ऐड जब कर रहे हैं तो कितना आ जा रहा है, चौवालीस आ जा रहा है। तो ये आपका राइट ऑफ सी ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि जो यहाँ पर हम जिस लॉजिक से बता रहे हैं वो लॉजिक आप लोग को आसानी से समझ में आ रहा होगा दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आसानी से समझ गए होंगे। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद। चलिए दोस्तों देखते हैं तीन नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। ये भी थ्री इंटू थ्री के सिमेट्री में क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों। देखने में बहुत ही हार्ड क्वेश्चन लग रहा है, देखने में तो बहुत कठिन लग रहा है, लेकिन अगर इस क्वेश्चन में जो संख्या दिया है इसको ध्यान से आप देखिएगा तो आसानी से समझ जाइएगा और एकदम इजी हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन, और आसानी से समझ जाइएगा। हाँ, यहाँ पर बताएंगे तभी समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, छः दिया है, बारह चौबीस दिया है, अड़तालीस छियानवे एक सौ बानवे। क्वेश्चन मार्क यहाँ पर दिया है कोरोन-, कोरोना में, और यहाँ पर सात सौ अड़सठ है, पंद्रह सौ छत्तीस है, यानी सबसे ये नीचे और ये लास्ट साइड में क्वेश्चन मार्क दिया है, यहाँ की संख्या ज्ञात करना है। या आप इस तरह से भी इसको ज्ञात कर सकते हैं, इस तरह से भी और या इस तरह से भी, इधर से भी चल सकते हैं, इधर से और इधर से भी। तो क्या रिलेशन है, सबसे जो इजी रिलेशन इसमें बन रहा है उसको हम लोग इसमें देखेंगे, ढूंढेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है, हम इधर से इस साइड में इसको सॉल्व करके दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ से अगर चलिएगा चौबीस से बारह पे आइएगा तो इसका आधा हो गया कि नहीं, चौबीस का आधा बारह, और इसका आधा कितना हो गया, छः हो गया। कोई दिक्कत नहीं। ये रिलेशन यहाँ पर भी बनना चाहिए, इसका हाफ ये होना चाहिए और इसका हाफ ये होना चाहिए। तो एक सौ बिरानवे का हाफ कीजिएगा तो छियानवे होगा, छियानवे का अगर हाफ कीजिएगा आधा एक बटे दो तो अड़तालीस होगा। तो जो जो रिलेशन यहाँ पर बन रहा था वही रिलेशन यहाँ पर भी बन रहा है। इधर से चलने पर सब संख्या आधा होते जा रहा है, कम होते जा रहा है। अब यहाँ पर पंद्रह सौ छत्तीस है, पंद्रह सौ छत्तीस का हाफ कीजिएगा तो सात सौ अड़सठ आना चाहिए। तो पंद्रह सौ छत्तीस का हाफ अगर कीजिएगा, दो सात चौदह, एक आया दो छक्के बारह, एक आया दो आठ सोलह, यानी सात सौ अड़सठ आ गया डिवाइड करने पर, तो इसका हाफ ये है। अब इसका हाफ इसमें होना चाहिए, सात सौ अड़सठ का हाफ कीजिए, दो तिहाई छः हो जाएगा, एक आया इधर दो आठ सोलह और ये दो चौका आठ, यानी इसका हाफ कीजिएगा सात सौ अड़सठ का तो तीन सौ चौरासी आ रहा है। तो तीन सौ चौरासी किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
तो यहाँ पर तीन सौ चौरासी हो जाएगा क्वेश्चन वाट के स्थान पर। तो हम उम्मीद करते हैं कि आसानी से समझ गए होंगे। देखने में तो बहुत टफ लग रहा है दोस्तों, बहुत कठिन लग रहा है क्वेश्चन, लेकिन इस लॉजिक से जो हम बता रहे हैं काफ़ी कमज़ोर से कमज़ोर छात्र दोस्तों एकदम आसानी से समझ जाएगा और गर्दा उड़ा देगा। दोस्तों देखिए, एक बात हमेशा हम बताते हैं, मेहनत अगर करने का सपना आप देख रहे हैं, कुछ करने का सपना देख रहे हैं, तो आप कोई भी क्वेश्चन होगा ध्यान से वीडियो में देखिएगा तो आसानी से समझ में आ जाएगा। हम इतना लॉजिक, खास लॉजिक देते हैं, कोई भी वीडियो हो, और क्वेश्चन इतना ना धांसू धांसू देते हैं कि मेरा जो भी वीडियो बनाया है सब चैप्टर का पार्ट वाइज बनाया है, सॉल्व किए हैं, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर भी देखने में क्वेश्चन बहुत कठिन लग रहा था, बहुत टफ लग रहा था, लेकिन जिस लॉजिक से हम बताए उस लॉजिक उस लॉजिक से आप लोग हम उम्मीद करते हैं कि आसानी से समझ गए होंगे। इधर से हाफ करते जाना है आपको, इधर से सबको हाफ करते जाना है। आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए ये छः में आठ से गुणा किया है तो अड़तालीस आया, अगर छः में आठ से गुणा किए तो अड़तालीस, अड़तालीस में आठ से गुणा कीजिएगा तो तीन सौ चौरासी आएगा। तो ये भी एक रिलेशन है। यहाँ पर बारह में आठ से गुणा कीजिएगा तो बारह आठ छियानवे, इसमें छियानवे में आठ से गुणा कीजिएगा तो सात सौ अड़सठ आ जाएगा। देख लीजिए, मान लीजिए छः है, छः आठ अड़तालीस, छः में आठ से गुणा कर रहे हैं, छः में आठ से गुणा तो कितना आ रहा है, अड़तालीस आ रहा है। अड़तालीस में अगर आठ से गुणा कीजिएगा तो आपका तीन सौ चौरासी आना चाहिए। तो गुणा कर लीजिए, आठ आठ अठाई चौंसठ के चार, हाँ कैरी का छः, आठ चौका बत्तीस से छः कितना होगा, अड़तीस होगा। तो तीन सौ चौरासी आ रहा है आठ से गुणा करने पर। ये बारह है तो बारह आठ छियानवे, बारह में आठ से अगर गुणा कीजिएगा, बारह में आठ से तो बारह आठ छियानवे कितना हो जाएगा, छियानवे। अगर छियानवे में आठ से गुणा कीजिएगा तो ये आना चाहिए, तो छः आठ अड़तालीस के आठ हासिल चार, कैरी के चार हो गया, ये आठ नौ बहत्तर चार छिहत्तर हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर भी सात सौ अड़सठ आ गया। तो यहाँ पर भी अब आठ से गुणा कर सकते, चौबीस में आठ से गुणा कीजिएगा तो एक सौ बिरानवे, एक सौ बिरानवे में आठ से गुणा कीजिएगा तो पंद्रह छत्तीस। जो लॉजिक अच्छा लगे उस लॉजिक से आपको बनाना है, समझना है दोस्तों। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं इसके बाद वाले क्वेश्चन क्या है उसको। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर अगला क्वेश्चन चार नंबर है क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए चौदह से सोलह बना है, चौदह और सोलह का संबंध दिया है और यहाँ पर दे रहा है कि अट्ठाईस का संबंध किससे होगा। तो देखिए एक बात क्वेश्चन को पहले समझिए, इस क्वेश्चन को रेलवे RRB GROUP-D ने ज़्यादातर जो स्टूडेंट लोग क्वेश्चन का आंसर किए थे उसको गलत कर दिया। ज़्यादातर स्टूडेंट क्या किए थे, देखिए यहाँ पर चौदह है तो सोलह दिया है, यानी चौदह में प्लस का दो कर रहे हैं, चौदह में प्लस का दो कीजिएगा तो कितना होगा सोलह। तो यहाँ पर भी जो इन दोनों का रिलेशन है उसी हिसाब से इन दोनों का रिलेशन क्या होगा, ये ज़्यादातर स्टूडेंट लोग किए थे, यानी चौदह में दो जोड़ करके यहाँ पर सोलह आया था, वो लोग बनाए थे। और यहाँ पर अट्ठाईस में दो ऐड करके तीस यहाँ पर रिलेशन दर्शा रहे थे। तो तीस जो आंसर हैं ऑप्शन में तो हैं, लेकिन इसको रेलवे बोर्ड ने क्या कर दिया था, गलत कर दिया था। दो जोड़ करके सोलह, अट्ठाईस में दो जोड़कर तीस कीजिएगा तो ज़्यादातर स्टूडेंट लोग किए थे कि तीस मेरा राइट आंसर होगा, लेकिन इसको गलत कर दिया रेलवे बोर्ड ने। क्या किया था देखिए, वो क्या किया था, <clears throat> थोड़ा सा आपको ये समझना है कि दो जोड़कर एक जोड़ करके ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं दे सकता है, क्योंकि इतना इजीली कंपटीशन दोस्तों नहीं रह गया है। दो जोड़कर एक जोड़कर वो नहीं देता है, ज़्यादातर कुछ ना कुछ घुमा करके देता है। तो देखिए क्या दिया था, इस चौदह का यहाँ पर इससे रिलेशन न करके यहाँ पर रिलेशन दिया था, यानी चौदह में दो का गुणा कीजिएगा मल्टीप्लाई तो कितना होगा, चौदह दूनी अट्ठाईस। और ए, देखिए आप बना भी सकते हैं, अगर पहली वाली संख्या का दूसरी संख्या से कोई रिलेशन नहीं मिले जो कि तीसरी संख्या का भी चौथी से मिले, तो आपको क्या करना है, पहली संख्या का तीसरी यानी इसके बाद वाली संख्या से रिलेशन खोज लेना है, रिलेशन बना लेना है। तो देखिए यहाँ पर चौदह में अगर दो से गुणा कीजिएगा तो अट्ठाईस आएगा। तो उसी तरह अगर इस सोलह में आप दो से गुणा कीजिएगा तो यहाँ पर पहली संख्या का तीसरी संख्या से रिलेशन देख लीजिए क्या है, और दूसरी संख्या का चौथी संख्या से रिलेशन देख लीजिए। तो पहली संख्या का तीसरे से रिलेशन दो का गुणा किया है, तो दूसरी संख्या का चौथी संख्या से भी रिलेशन दो का गुणा कर लीजिए। तो दो का गुणा इधर कीजिएगा तो सोलह दूनी कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। तो बत्तीस आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में बत्तीस भी है। तो दोस्तों इस टाइप के भी कभी कभार क्वेश्चन दे देता है एग्जाम में, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि कुछ ना कुछ खास लॉजिक वो देता है, कुछ खास रिलेशन देता है। चलिए बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों यहाँ पर अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर क्वेश्चन, सोलह का संबंध बारह से दिया है। यहाँ पर पूछ रहा है कि वाट का रिलेशन अड़तालीस से क्या होगा। दोस्तों देखिए थोड़ा सा इसमें पहले एक बात आप सोचिए कि सोलह का रिलेशन बारह से दिया है, ठीक है। अगर आप सोलह का रिलेशन बारह से देखते हैं तो यहाँ का रिलेशन क्या होगा जो अड़तालीस से होगा। तो अगर सोलह में आप चार माइनस करते हैं तो कितना होगा, बारह होगा। यहाँ पर भी कौन सी संख्या रखा जाए और घटाया जाए कि अड़तालीस आ जाए चार घटाने पर, तो बावन में से चार घटाइएगा तो अड़तालीस आएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में बावन है ही नहीं है। अगर यहाँ का जो रिलेशन दिया है वो रिलेशन यहाँ पर टैली कीजिएगा तो सोलह में से चार गया है तो बारह आया है। यहाँ पर किस संख्या में से चार घटाया जाए कि अड़तालीस है, तो बावन में से घटाइएगा तब भी तो चार आएगा, अड़तालीस आएगा। बारह में से चार घटाइएगा तो अड़तालीस आएगा। लेकिन अड़तालीस बावन ऑप्शन में तो है नहीं, क्वेश्चन मार्क के जगह बावन अगर रखिएगा चार घटाइएगा तो अड़तालीस आना चाहिए, जो यहाँ का रिलेशन है। तो क्वेश्चन का जो आंसर दिया है ऑप्शन उसमें बावन है नहीं, तो आपको क्या करना है देखिए आप जब पहली संख्या का दूसरे से रिलेशन बनाने पर ये हल नहीं हो रहा है तो आप दूसरी संख्या का चौथी संख्या से रिलेशन बना करके देख लीजिए। इससे पहले वाले क्वेश्चन में जैसे बनाए कि पहली संख्या का तीसरी से रिलेशन बनाया और दूसरी के चौथी से, तो दूसरी के चौथी से बनाइए रिलेशन और पहली का यहाँ पर तीसरी से बना लिया जाएगा। तो देखिए बारह में चार से गुणा किया है, यहाँ पर बारह है अड़तालीस है, तो बारह में कितना से गुणा किया है, चार का गुणा किया है, तो बारह चौका कितना हो गया अड़तालीस। उसी हिसाब से यहाँ अगर सोलह में आप यहाँ पर क्वेश्चन वार्ड के जगह पर कौन सी संख्या रख करके गुणा कीजिएगा सोलह में, कि यहाँ पर सोलह में चार से गुणा कीजिएगा तो क्वेश्चन वार्ड की जगह पर जो यहाँ पर रिलेशन है वो आ जाएगा। तो क्वेश्चन वार्ड की जगह पर अगर सोलह में चार से आप गुणा कर देते हैं तो सोलह चौका कितना हो जाएगा चौंसठ। चौंसठ आप देख लीजिए ऑप्शन में है तो है चौंसठ, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी चौंसठ। तो चौंसठ डी ऑप्शन में है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर दूसरी संख्या का चौथी संख्या से रिलेशन था चार से गुणा करके, तो पहली संख्या का तीसरी संख्या से रिलेशन भी चार से गुणा करके आ जा रहा है, जो यहाँ पर रिलेशन है, तो यहाँ पर चौंसठ आ गया दोस्तों। तो एग्जाम में देता है, इतना इजी नहीं देता है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन घुमा करके देगा, ये कोई ज़्यादा इजी नहीं है और ज़्यादा टफ भी नहीं है, लेकिन कुछ रिलेशन घुमा करके दिया है दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आसानी से आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों। जो भी इस इस वीडियो में आज हम कराए बहुत लाजवाब क्वेश्चन था, अगर एक बार सही से वीडियो देख लीजिएगा समझिएगा तो ज़िंदगी भर आप भूलिएगा नहीं। चलिए इसके बाद अब मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।